प्रदेश यात्रा के दूसरे दिन राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मु ने काशी में बाबा विश्वनाथ के दर्शन किए। काशी के विश्व प्रसिद्ध दशाश्वमेध घाट पर गंगा की आरती में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मु शामिल हुई। उनके साथ राज्यपाल आनंदी बेन और मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ भी मौजूद थे।
भगवान शिव की नगरी काशी में देश की प्रथम नागरिक राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मु दशाश्वमेध घाट पर गंगा आरती में शामिल हुई। राष्ट्रपति का पदभार ग्रहण करने के बाद पहली वाराणसी यात्रा के दौरान उन्होंने काशी के कोतवाल बाबा काल भैरव और बाबा विश्वनाथ मंदिर में दर्शन पूजन किए और राष्ट्र की समृद्धि की कामना की। इससे पहले राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मु ने लखनऊ में बक्सा जनजाति के सदस्यों के साथ बातचीत की और उन्हें राज्य सरकार द्वारा प्रदान किए गए अधिकार पत्रों का वितरण किया। उन्होंने बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर विश्वविद्यालय के 10वें दीक्षांत समारोह में भी हिस्सा लिया। उन्होंने कहा कि महिलाओं को भी पर्याप्त अवसर मिलना चाहिए। उत्तर प्रदेश में हुए ग्लोबल इन्वेस्टर समिट 2023 की चर्चा करते हुए राष्ट्रपति ने कहा कि समिट से पूरे प्रदेश में सकारात्मक ऊर्जा का संचार हुआ है।
कल ही मैंने यूपी ग्लोबल इन्वेस्टर्स समिट के समापन समारोह में भाग लिया। ये समिट देश और प्रदेश में एक नई ऊर्जा के संचार का संदेश दे रहा है। इससे निवेशकों और व्यापार के लिए अनुकूल वातावरण बन रहा है। आज मैं यहाँ से अपील करना चाहूंगी कि आप सब शिक्षा को इस अनुकूल वातावरण से जोड़ें।
राष्ट्रपति ने कहा कि बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर मानते थे कि गरीब और जरूरतमंद लोगों को शिक्षा प्रदान करना विश्वविद्यालयों का बुनियादी कर्तव्य है। बाबा साहेब का कहना था कि शैक्षणिक संस्थानों को बिना किसी भेदभाव के सबको बेहतर शिक्षा प्रदान करनी चाहिए। ब्यूरो इनपुट के साथ हरकेश बहादुर सिंह गौतम की रिपोर्ट, DD news.